हेलो एवरीवन, ReenaKitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज हम आपके साथ में bache hue chawal ki recipe शेयर करेंगे। बचे हुए बच अगर ऐसा होता है जो हम लोग चावल वगैरह बनाते हैं तो चावल बच ही जाते हैं, तो आप आज उस चावल को हम काफ़ी इस तरीके से अगर कुछ रेसिपी बनाएँगे ना तो याद रखिए कभी भी ना आप चावल फेंकेंगे नहीं अगर बच जाएँगे तो। इस तरीके से नाश्ता तैयार कर सकते हैं जो कि घर में सारे बच्चों को पसंद आएँगे, बड़े को भी पसंद आएँगे। तो चलिए आज की ये रेसिपी हम आपके साथ में बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेयर करेंगे बचे हुए चावल की। तो फटाफट इसकी शुरुआत करते हैं बनाने के लिए। तो हमने लिए हैं इसमें एक बाउल में जो हमारे चावल बच गए थे वो एक चावल हमने निकाल लिए थे एक बाउल में। फिर हमने इसी कप से एक कप बाउल में हम डाल दिए हैं चावल, सॉरी कप में एक कप जो हमने लिए थे उसी कप से हमने डाल दिए हैं जार में चावल को। और फिर इसमें हम डाल दिए उसी कप से हाफ कप सूजी। सूजी को हम चाल लेंगे कि उसमें कीड़ा वगैरह नहीं रहे। फिर हम दो इंच मैंने अदरक का टुकड़ा लिए हैं उसको डाल दिए हैं और उसी कप से हम आधा कप दही डाल दिए हैं। याद रहे एक कप चावल, हाफ कप सूजी, हाफ कप दही और इसको हम ग्राइंड करके इस तरीके से पेस्ट तैयार कर लेंगे और इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे। ध्यान रखिए इसको खूब फेंटना है, अच्छे तरीके से फेंट लेंगे। फिर इसमें हम टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद भी खूब इसको हम मिलाएंगे, अच्छे तरीके से फेंट लेंगे और 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। तब तक इसके लिए बहुत ही गजब की चटनी बनाएंगे। तो इसके लिए हम एक पैन में डाल दिए मूंगफली। मूंगफली को हल्का रोस्ट कर लेंगे। मूंगफली रोस्ट हो गई, हमने निकाल लिए हैं। अब उसी पैन में हमने डाल दिए हैं सफ़ेद तिल। अब इसको भी हल्का रोस्ट कर लेंगे। अब सारे अच्छे से मूंगफली और तिल दोनों रोस्ट हो गए हैं। फिर हम जार में डाल दिए हैं तिल को और मूंगफली दाना को। फिर इसमें हम डाल दिए हैं अदरक, सॉरी नारियल। फिर इसमें हम डाल दिए हैं हरी मिर्च। तीखा आप अपने हिसाब से रखिए जितना आपको पसंद है। फिर इसमें हम डाल दिए हैं लहसुन तीन चार। फिर हमने इसमें डाल दिए हैं अदरक। और इन सारे चीज़ों को इसमें करने के बाद फिर थोड़ा सा इसमें हम डाल देंगे नींबू का रस। और फिर इसमें डाल देंगे टेस्ट के अनुसार नमक। और फिर इस चटनी को तैयार करेंगे नमक डाल के टेस्ट के अनुसार और ग्राइंड कर लेंगे। चटनी हमारी ग्राइंड हो चुकी है, देख सकते हैं आप। चलिए इसके लिए तड़का तैयार करते हैं। इसके लिए हमने एक पैन में चढ़ा दिए हैं तड़का पैन। अब इसमें हम डाल दिए हैं तेल। इसमें हम डाल दिए सफ़ेद उड़द। फिर इसमें हम डालेंगे अब राई। जब हमारी जो उड़द की दाल है वो जल चटक जाए फिर इसमें हम डाल दिए हैं राई। फिर दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें अब हम डाल देंगे करी पत्ता। करी पत्ता भी अच्छे से भुन जाए हमारी। फिर इसमें हम जो हमने चटनी तैयार करके रखी उसमें दे देंगे तड़का। इस तरीके से हमारी चटनी बन के तैयार हो चुकी है। आप लोग एक बार इस ये चटनी ज़रूर ट्राई करिएगा, सच में बहुत ही टेस्टी लगती है। ज़रूरी नहीं है कि आप इस रेसिपी के साथ सिखाएँ, आप कोई भी डोसा इडली किसी भी चीज़ के साथ खाएँ, बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे आप लोगों को। इस तरीके से फिर दस मिनट हो गए थे, तब तक हमारी पैटर्न भी तैयार थी। फिर इसमें हम डाल दिए हैं प्याज एकदम बारीक चॉप करके। फिर बारीक चॉप करके इसमें शिमला मिर्च डाल दिए हैं, बारीक चॉप करके गाजर डाल दिए हैं। इसमें आप अपनी पसंद का पनीर, कॉर्न कुछ भी डाल सकते हैं, सारी सब्जियां।
यकीन मानिए, अगर बच्चे सब्ज़ियाँ नहीं खाते होंगे ना और आप इस तरीके की रेसिपी बना के देंगे बच्चों को खाने के लिए, बच्चे बहुत पसंद से खाएँगे। फिर तीखा के हिसाब से हमने इसमें हरी मिर्च ऐड कर दी है और अच्छे से इसको फेंट लिए हैं। बहुत अच्छे से इसको मिक्स करें। फिर इसमें हम डाल दिए हैं थोड़ी सी इनो। इनो डालने के बाद भी अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे। जितना हो सके इसको अच्छे से फेंट लेंगे इस तरीके से। अब हमने ले लिया इडली वाले साँचा। सारे साँचा में हमने तेल लगा दिए हैं और इस तरीके से एक एक करछी हम डाल देंगे। आप चाहें ना तो थाली वगैरह जो होते हैं ना, थाली में भी इस तरीके से पैटर्न डाल के और नीचे पानी डाल के कढ़ाई वगैरह में और उसको भी स्टीम कर सकते हैं। वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। ज़रूरी नहीं है कि आप इडली के साँचा में ही बनाएँ। इस तरीके सारे साँचे तैयार हो चुके हैं हमारे। अब हम इसको इडली के साँचे डाल के स्टैंड में और इस तरीके से ढक देंगे। ध्यान रहे कि इडली जब हमारी पकने लगेगा, थोड़ा सा उबाल आने लगेगा तो हम साथ जो ढक्कन है उसको हटा देंगे। क्या होता है ना, आप देखे होंगे पानी जब उबलता उबलता है तो उसमें से भाप गिरते, पानी गिरता है ना तो इसलिए इडली अच्छे से नहीं पकेंगे, इसलिए ढक्कन को हटा के ही पकाएँ। इस तरीके से हमारी इडली बन के एकदम तैयार हो चुकी हैं। अब इस तरीके से देखिए ठंडा होने के बाद कितने अच्छे से आसानी से ये सारी इडली छोड़ देते हैं। लगेगा नहीं कि बचे हुए चावल से हमने बनाए हैं और इस तरीके से इसको दो दो पीस में काट लेंगे। आप चाहें तो काटें या ना पसंद हो तो ना काटें, कोई भी पीस काट सकते हैं। इस तरीके सारे हमने इडली को काट लिए हैं। अब हमने गैस पे रख दिए हैं पैन, उसमें डाल दिए हैं रिफाइन तेल। तेल डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे राई। राई जब चटक जाए हमारी तो फिर हम इडली जो हमने काट के रखे हैं उसको एक एक करके इसमें हम डाल देंगे इस तरीके से। और सारे इडली देख सकते हैं मस्त बने, डाल दिए हमने पैन में। दोनों तरफ़ से जब ये उलाटते पलाटते अच्छी तरीके से हम इन सारे इडली को सेक लेंगे, फ्राई कर लेंगे। आप यकीन मानिए इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और कभी भी बचे हुए चावल आप वेस्ट नहीं करेंगे, इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। और इस तरीके से उलाटते पलाटते हम अपने सारे इडली को पलाट लेंगे और दोनों तरफ़ से अच्छे तरीके से हम फ्राई करेंगे इडली को। हमारे भी घर में सब जब हम बना रहे थे तब ये बोलते कौन खाएगा बचे हुए चावल का। जब हमने बनाया तो सभी सभी लोग बहुत पसंद से खाएँ इस रेसिपी को। और इस तरीके से हमने सारे इडली को पलट लिए हैं दोनों तरफ़ से। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर करें कि आप लोग बचे हुए चावल का क्या बनाते हैं। हम लोग हमारे साथ भी आप लोग ज़रूर शेयर करें। इस तरीके से सारी रेसिपी बन के तैयार हो गई है इडली हमारी।